नमस्कार, आप देख रहे हैं आर्ट इंडिया न्यूज और मैं हूँ आपके साथ हर्षिता ठाकुर। जेल में हुई दोस्ती के बाद गिरोह बनाकर सिगरेट की दुकान को बनाया निशाना। लाखों रुपए की सिगरेट चोरी करने वाला गिरोह पुलिस की गिरफ्त में, आरोपी से चोरी का माल बरामद हुआ। मामला परदेसीपुरा थाना क्षेत्र का है, जहाँ नंदा नगर में रहने वाले थोक व्यापारी कमल सिंह ने शिकायत दर्ज कराई थी कि उसकी दुकान का देर रात अज्ञात बदमाशों ने ताला तोड़कर दुकान में मौजूद महँगी सिगरेट के बॉक्स चुराकर अज्ञात बदमाश ले गए। घटना के बाद पुलिस ने आसपास लगे सीसीटीवी फुटेज के आधार पर तीन आरोपियों को गिरफ्तार किया है। पकड़े गए आरोपी रवि, सरफराज और राजेश मालवीय थोक व्यापारी की दुकान में चोरी की वारदात को अंजाम दे चुके थे। पूछताछ में बदमाशों ने बताया कि जेल में बदमाशों की दोस्ती हुई थी और एक गिरोह बनाकर चोरी की बड़ी वारदातों को अंजाम देने की फिराक में थे।
सर कुछ आरोपियों को गिरफ्तार किया है किस प्रकार की इन पर कार्रवाई की है कौन आरोपी हैं?
देखिए, अभी 16 तारीख के दिन में हमने एक अपराध पंजीबद्ध किया था, जिसमें एक कमल सिंह नाम के सिगरेट के थोक व्यापारी है, उनकी दुकान का शटर का ताला तोड़कर शटर उचकाकर जो है कुछ चोर सामान चोरी करके ले गए थे। बहुत सारे सिगरेट के पैकेट वगैरह थे, तो इसमें अपराध पंजीबद्ध कर लिए थे। इसकी विवेचना की जा रही थी। इसी दौरान सूचना मिली कि पीपल की चाल का निवासी एक लड़का रवि सेंगर है और वो अपने अन्य दो साथी सरफराज और राजेश मालवी, इनके साथ मिलकर इस वारदात को अंजाम दिया है और आज ये लोग चोरी वाले सामान का बंटवारा करने में लगे हुए हैं। तो जब ये सूचना प्राप्त हुई तो इसको हमने डेवलप किया और डेवलप करने के बाद में जब इनके पास दबिश दी तो हमने रवि सेंगर को और उसका जो दो साथी हैं, एक राहुल मालवी और एक सरफराज, ये राहुल और सरफराज दोनों नलखेड़ा के रहने वाले हैं। इन तीनों को हमने पकड़ा, इनसे पूछताछ की और इनसे सभी से इनके अपने अपने पोजीशन का जो है सिगरेट के तमाम पैकेट, बड़े कार्टून्स वगैरह बरामद किए हैं और इस मामले में हमने एक लाख पंद्रह हजार रुपये की कीमत का सामान वसूल किया है। और इसके अलावा भी डीवीआर की तलाश और की जा रही है। बताया कि नहीं नाले में फेंक दिया है तो उसका सर्च करवाया जा रहा है।